दोस्तों इंडियन रेलवे ने अब ट्रेनों में से स्लीपर कोच को हटा कर एकोनोमी कोच को लगाना शुरू कर दिया गया है और मैं आपको पता दूँ कि एकोनोमी कोच में लगने वाला जो किराया होता है कि इंडियन रेलवेस की ट्रेंस में ट्रैवल करने वाली पैसंजर की जो संक्या है वो काफी तेजी से बढ़ती जा रही है ऐसे में दोस्तों ग्वालियर की चार ट्रेनों में स्लीपर कोच की जगे एकोनोमी कोच को लगाने की खबर निगल के सामने आई है और मैं आपको पता दूँ कि सुसासन एक्सप्रेस और दोर एक्सप्रेस ट्रेन में पहले से ही एकोनोमी कोच को लगाया जा चुका है लेकिन दोस्तों दो दिन पहले ग्वालियर और एहमदाब लेकिन अगर आप economy coach के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता दूँ तो अगर आपके ticket पर M लिखा है तो इसका मतलब है कि आपको third AC economy coach में travel करना है लेकिन जिन economy coaches को फिलाल ट्रेनों में लगाया जा रहा है उन economy coaches को third AC economy coaches के नाम से नहीं जाना जाएगा क्योंकि जिन economy coaches को अभी के लिए ट्रेनों में लगाया जा रहा है वो coaches आपको third AC economy coach से थोड़े अलग देखने को मिलेंगी लेकिन इस economy coach में मिलने वाली जो सुईदाएं है वो आपको बिल्कुल third AC economy coach की तरह ही देखने को मिलेगी लेकिन इसमें लगने वाले जो किराया है वो 3rd AC Economy Coach से आपको कम ही देना पड़ेगा और ऐसा बता जा रहा है कि इन Economy Coach इसमें ज़्यादा सीटों को लगाया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग Economy Coach में ट्रैवल कर पाएं और सभी लोगों को Confirm Seat मिल पाएं तो कुल मिलाकर इंडियन डेलवे के द्वारा ये प्लान किया जा रहा है कि ट्रेनों में से स्लीपर कोच को हटा कर Economy Coach को लगा दिया जाए क्योंकि Economy Coach में मिलने वाली जो सुईदाए है वो आपको स्लीपर कोच से कहीं ज़्यादा बैटर देखने को मिलेगी जिसके कारण ultimately passengers की जो journey है वो काफी ज़्यादा comfortable हो जाएगी तो वैल दोस्ता इस वीडियो में इतना ही I hope you like the video तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में जब तक के लिए जाएं